पॉइट पर बात करने वाला हुआ प्र पॉइंट पर मैं आपको यही बता रहा था कि आप वह तक क्या बता है कि भाई अगर इफ फिर से मैं लिख रहा हूं अपको यही बात कियो रिपीट करों क्योंकि ता कि आपको याद है बेटा मेरे साथ-साथ इफ फंसान इज डिफ्रेंसियेबल डिफ्रेंसियेबल एट एक सिकोल टूए इतने बार में आपको याद लेना चाहिए एक सिकोल टूए देन क्या क्या आपने पास है लेच डी बराबर आरेच डी है और एक और वर्ड मैंने यहाँ पर देखो अलग चौक से लिख दे रहा ह इन आउ currently होने पर क्या इस बने का मैं आपको बताऊंगा की जब इन फाइन इस होता है तोan आएपो यहां पर सूकर कर रहा हो कि हाँ क्या होगा उस case में अगर finite के जगा infinite होगा तो तो क्या टेंट इटा इकोल टो infinite क्या ऐसी परपेंट जो क्या ऐसे vertical line जो ये वाली line हो सकती है vertical क्या वो line आपका tangent बन सकती है कि नहीं बन सकती है जिसका नाम भी होता है vertical tangent पर वो एक special case है उसको पढ़ेंगे फिलाल में अगर finite है तो हम आग बंद करके कह देंगे कि ये चीज डिफ्रेंसियेबल है ये हो गया या दूसरा इसको लिखने का तरीका f-a minus equal to f-a plus equal to finite ठीक है आज तीसरा अगर एक और बात बता है कि अगर डिफ्रेंसियेबल है तो differential coefficient f-a इन सब के वराबर f-a हो जाएगा क्या इन सब के equal to कौन हो जाएगा f-a मतलब कहने का मतलब है कि अगर आप मैं लिखूँ तो f of a equal to मैं लिख सकता हूँ अगर डिफ्रेंसियेबल है तो हम निकाल सकते हैं limit h tending to 0 बहुत important तीन फर्मुला में बताना जा रहा हूँ limit h tending to 0 आपका f of a plus h a minus h minus f of a upon minus h अगर function डिफ्रेंसियेबल होता क्या फरक पड़ता है कि आप इसको निकाल ले हो कि इसको निकाल ले हो a of a plus h minus f of a upon plus h इसी का नाम मैंने lcd दे रखा है इसी का नाम मैंने rcd दे रखा है ये दो के अलामा ये दो फर्मुले के अलामा एक और फर्मुला इस दुरिया में एक्जिस्ट करता है तीसरा फर्मुला ये दो ये दो फर्मुले है फर्मुला वान फर्मुला टू और ये फर्मुला थ्री फार्मूला 3 क्या है फार्मूला 3 फार्मूला 3 क्या है f of a की value आपकी होती है limit extending to a f of x minus f of a upon x minus a ज़रा देखो तो इस फार्मूले को इस फार्मूले को हम नाम देते हैं भी यह यह है आपका यह है फिलकुल रामबार बोलते हैं इसको यह रामबार है भाई यह है आपका रामबार कभ यूज करते हो यह रामबार फार्मूला है यह कब बोलते हैं इसको कभ यूज करते हैं कि वाई यह फार्मूला तब अपलाई करो जब ये दोनों फर्मॉले से आपके काम नहीं बन रहे हैं तो आप राम बार फर्मॉला यूज करो डेफिनेटली ये आपका ये वो दवाई है ना कि जो कि हर किसी के हर मर्ज का इलाज इसमें तो मिल ही जाएगा आपने होता है आज कल के समय में लोग इम्मुनिटी पहले अगर कोई चीज आसानी से काम हो जा रहा है इन दोनों से आप इसको अप्लाई करोगे ही करोगे तो पहले आप इसको अप्लाई करते काम नहीं बन रहा है तो आप इसको खा रहे हो यानि राम बार इलाज अप्लाई करो इसको मैं नाम देता हूं राम बार फर्मॉला एक काम करेगा पक्का हर जगा काम करेगा डेफिनेटली बहुत जानदार फर्मुला है प्रोवाइट इसमें एक वर्ड मेरी देता हूँ नहीं तो आप कहोंगे सर आपने पुर्ष्ट गरत लिख दिया प्रोवाइडिंग या प्रोवाइड लिमिट इग्जिस्ट और यह क्या बला है सर तो यह एक बला काउंसी है यह तो आप लिमिट में पढ़ चुके हो कि लिमिट इग्जिस्ट करने पे लिमिट इग्जिस्ट करने का मतलब लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंड लेफ फर्मुला आपने पड़ा अगर जिसकर मैं देखो थोड़ी देख लिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ मैं आपको बस प्रेक्टिस के लिए एक डेस थ्री आपको लिखना होगा तो आप क्या लिखोगे एक तो आप लिख सकते हो a3-h-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3-a3 3 A A extending to A A P extending to 3 क्या हो जाएगा यहाँ पर A P of X minus A P of 3 upon X minus 3 यह है कौन सा ही X का नाम क्या है यह है रामबाड फर्मुला तो रामबाड फर्मुला आप यूज कर लिए कि काम तो करेगा यह करेगा अच्छा जरा और देखो इसी के ऊपर मैं और आपको थोड़ा सा और प्रैक्टिस करवाता हूं लिखने का तो क्या हो जाएगा प्रैक्टिस फटा फट और एक दो प्रैक्टिस कर लेते हैं कि कैसे लिखेंगे क्योंकि जब हम पढ़ाएंगे एफ डैस माइनस टू हमको चाहिए तो आप किसी मी फर्मूले को लिखना चाहता हो कोई वच्चे का नियूरॉंस दिमाग में उठा और बोला कि सर हम तो लिखेंगे f of minus 2 plus h minus h minus f of minus 2 तो नीचे में क्या डालो गया तो क्या डालो गया माइनस h यह प्लस h आप देखोगे यहाँ पर कि माइनस टू के साथ कौन है प्लस है कि माइनस एच्छ है प्लस है तो नीचे प्लस है कि सी का न्यूरान जगा बोला कि यहule हमारा धमकोते यह याद आ रहा है तो उस living story नहीं हम इसके लिए काम करेंगे और कैसे से काम करेंगे react माइनस माइनस टुवप only minus X-1 एक साफ माइनस आफ माइनस टू कर द्यान से क्या एक साफ माइनस आफ माइनस टू क्योंकि एक जगहा पर माइनस टूए उसके साँ दिमागी अलग काम कर रहा है क्या काम कर रहा है इसका कि एफ आप माइनस टू माइनस एच माइनस एफ हाफ माइनस टू तो नीचे क्या आके बढ़ जाएगा माइनस एच अब मैं एक सवर फिर से पुछ रहा हूं आप से निरा बताना आप लोग रवदाना बच्चों की मैंने लिखा है लिमिट एक्स टेंडिंग टू एक्स टें माइनस एच पूलो इसको हम क्या लिख सकते हैं अगर ऐसे लिखा उल्टा उल्टा भी अपने को सीखना है अगर ऐसे लिखा एच इसको हम क्या बोलेंगे कि क्या लिखा गया है ज़िए देखो तो अब यहाँ पे हमको ध्यान चाहिए, यहाँ पे ध्यान से इसलिए मैं थोड़ा से उधर साइड में बढ़ रहा हूँ, यहाँ पे हमको ध्यान से देख रहा है, तो अगर हम ध्यान से यहाँ पे हमको चाहिए, तो हमको थोड़ा जगा चाहिए यहाँ पे, अब इस जगा का हम यूज करें कि अगर suppose कि ऐसे लिखा हो limit extending to 5 f of x minus f of 5 upon x minus 5 आपका जवाब होगा sir ये f dash 5 होगा हम बोलेंगे सांदार आपका जवाब बहुत ही सांदार था और इसी जवाब का परतिच्छा करते हुए हम बोलेंगे वेटा अब बताओ extending to h या extending to p थोड़ा सा अभी और आसान करता हूँ f of x minus f of p upon x minus p क्या हो जाएगा वच्चों f dash p आई वाज समझ में जो इसके तरफ tend कर रहा है मैं limit बताया था लेट बताया था कि यहां पर x जा रहा है p के पास कौन जा रहा है p के पास x जा रहा है p के पास तो variable कौन हुआ कौन variable हुआ p आपका x variable हुआ रुका कौन है अपने आपको एकदम मतलब attitude में हम तो अपन नहीं रहेंगे अपन तो नहीं move करने वाले है इसके पास extending to p मतलब x moving towards p either left side either right side तो यह तो left side से जा रहा है या right side से जा रहा है इसका मतलब कि आपको x move करत x जो move करता है वारियवाल होता है p constant है तो हम जब differential coefficient लिख रहा है तो जो move करके जिसके पास पहुँच रहा है वही यहां पर आ रहा है इधर देखो जड़ा इधर जड़ा देखो कि यह आपका यह move करके 4 के पास पहुच पहुच गया इधर आपका देखो यह move करके आपका extending to 0 से यह आपका move करके पहुच गया minus 2 पे तो minus 2 हो गया अब और पूछ रहा हो जड़ा एक और limit x tending to y अब तो आपको जबाब आना चाहिए बोलो क्या हो जाएगा बेटा x move कर रहा है y के तरफ f of x y रामबार फर्मूला है क्या बन जाएगा यह f dash y अगर मैंने इसी चीज़ को जब मैं दिखाऊंगा तो maximum जगा पर ऐसे लिखूंगा मैं जब आपका सवाल आएगा तो y tending to x मतलब y move कर रहा है f of y minus f of x upon y minus x जड़ा देखो बदल गया यहाँ पर कौन move कर रहा है y variable कौन है यहाँ पर variable है variable is y और x क्या है तब constant क्यों जड़रत पढ़ दिया सर्थ क्यों इसमें इतना माथा खपा रहा हो क्योंकि मैं आगे इसमें बात करने वाला हूँ जब सवाल करूँगा तो x tending to y यह हो जाएगा आपकी बात f dash x आपको बात समझ में आई पहले हम f dash लिखना सीख रहे हैं f dash हमने लिखना सीख लिया कि कैसे किसी भी तरीके से होगा तो आपको लोग f dash लिख सकते हैं बता सकते हैं कि कौन f dash लिखा गया है बात समझ में आ रहा है logically हर बार आप चलना कि कैसे f dash x लिख लिख रहे हैं अब जब अगले point की तरह बात करने हैं कि मतलब अभी मैं बोल ला था आपको याद हो तो कि आपको कोई function continuous होगा तो क्या उसके डिफ्रेंसिबिल्टी के बारे में हम कितना सी ओर हो सकते हैं नहीं हो सकते हैं यही वाली बात है कि अगर function continuous है continuous है तो इस बात की हम guarantee नहीं ले सकते मतलब this does not imply इसका मतलब इंपलाई हुआ न काड़ दिया मतलब this does not imply कि function डिफ्रेंसिबल होगा आए क्या चीज क्यों भाई continuous है तो continuity में दो बात हैं कि इसमें हो सकता है कि sharpness हो मतलब में भी sharpness में भी sharpness हो सकता है कि इसमें sharpness हो और sharpness होने से continuity पे कोई फरक नहीं पड़ता है और may not be sharpness हो सकता है कि sharpness ना भी हो अगर sharpness नहीं होगा तब तो function डिफ्रेंसिबल हो जाएगा लेकिन अब यह थोड़ी हमको पर चल पाएगा continuity से कि नहीं function में sharpness था या नहीं था तो इसका मतलब कि यह function continuous है तो डिफ्रेंसिबिल्टी के बारे में sure नहीं हो सकता है किस वज़ा से sharpness की वज़ा से क्योंकि हमें surety के बारे में बात कर रहे हैं क्या function discontinuous होगा अज़ा function डिफ्रेंसिबल हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है इसमें इसलिए surety differentiable के लिए इसका मतलब है कि में और में नॉट भी कि डिफ्रेंसिएबल कि अगर function continuous है दूसरा second point अगर मालों कि discontinuous हो गया dc हो गया तो यह इस case में क्या आप कह सकते है क्या कि function डिफ्रेंसिबल होगा हो तो अब यह कुपी होगी न डिफ्रेंसिबल के function non-differentiable हो गया क्या स्योटी दे दिया यह function non-differentiable हो गया और इसको मैं non-differentiable को सिर्फ एक बार के लिए मैं पूरा लिखा आगे से मैं nd लिखूंगा नंदू ठीक ना यह नंदू हो गया function एंडी का मतलब नंदू रहेगा तो यह dc या नंदू क्या बनेगा dc या ंड क्या रहेगा तो जब dc होगा तो एंडी होगा पक्का तीसरे नंदू होगा तो क्या इस बात की गारंटी देता है क्या कि फंक्शन डिसकॉंटिनिवस होगा तो नहीं क्यूंकि या फंक्शन फंक्शन डाकरनला लेकस फंक्शन और गलेकस सोगता है तो यह चाह्工 ждamm Iya'll खंट इस इंडी। ग्मच्ण करनीरी निक्डिनिवस होगाší्स कोन्धिनिवस자나 इसके बारे में इसुर्टी नहीं देता है प् resid्शा क्या क्या होगा वे तो हम इस बात से शूर नहीं है कि non-differensibility does not imply discontinuity but differentiable imply continuity discontinuity imply non-differensibility यह बाली आपकी बात जो है continuity versus differentability का एक आपके इन दोनों के बीच के तक्कर है मैच हो यह बताता है कि अगर यह है तो यह होगा और यह है तो यह शूर नहीं है मतलब हम इसके बादे में guarantee बता नहीं सकते ठीक है इसके बाद आते हैं 10th number के point पे बड़ा बड़ा ही important point मेरे हिसाब से इतने सारे मेहनत करने की ज़रूरती नहीं थी इतने यह सब तो चीजे हम समझने फिल लेने के लिए सीखा हमने सीखा 10th point को अगर हम धंग से पढ़ ले न तो 10th point पढ़ने का मतलब यह है कि जब आप differenceability आपको चेक करना होगा तो lhd definitely निकालेंगे आप तो आपने lhd निकाला lhd निकाला हूँ आया lhd आया आपका माना की कोई l1 एक नंबर आया जो की finite था आपने rhd निकाला वो कोई एक नंबर l2 आया मैंने माना की यह finite था अगर मैंने कहा कि lhd और rhd निकाला और यह finite था अगर यह दोनों अगर यह दोनों एक्कोल हो जाएंगे तो function क्या हो जाएगा differentiable और function differentiable मतलब continuous ते होगया differentiable मतलब continuous ते होगया अगर यह दोनों बराबर हुए तो suppose कि यह दोनों पराबर नहीं है इव कि अलवान इक नॉट एक कोल्टो एल टू तो क्या इस यह किस बात की तरफ गारंटी किया कि फंक्शन कि एज नंदू function कैसा है function तो नंदू है मतलब non-differentiable है function नंदू है नंदू है इसके वारे में तो बता दिया लेकिन एक बात और साथ साथ बता दिया कि बट फंक्शन इज कॉंटिनुवास क्योंकि हमने lhd और rhd निकाला है तो lhd भी फाइनाइट आया है और rhd भी फाइनाइट आया है इसका मतलब यह है कि इस केस में क्यों non-differentiable यह श्योर्ट करता है कि इस बार सिर्फ corner आया है corner या sharpness available है क्यों है मैं अभी आपको थोड़ा सा एक फील देने के कोशिस करता हूँ available है यहां पर तो मैं वह आपको फील देने कोशिस करता हूँ कि क्यों है ऐसा इधर देखो lhd निकाला मतलब आपका 11 आया है मतलब 11 का मतलब फाइनाइट से माल लो मैंने कहा कि लेड आपका 11 की वेलू 3 है और l2 की वेलू 5 है माल लेते है सपोर्च सपोर्च कि ऐसा कुछ है या मैं l2 की माइनस फोर कर दिया कि ऐसा कुछ है माल लेते है तो इसका क्या मतलब हुआ कि 11 तो फाइनाइट है पे भी टेंजेंट थी लेकिन कहां से टेंजेंट राइट साइड कि दर से टेंजेंट थी राइट साइड क्योंकि आपको याद करो मैंने बताया था है लेचिटी का मतलब लिप साइड वाली सेकेंट और अलेचिटी का मतलब राइट साइड वाला सेकेंड तो यह तो कुछ टेंजेंट ऐसे आएगा। से एल्टू की वेलो यहां से कुछ एल्टू की वेलो इसका एल्टू मतलब राइट साइड का सेकेंड है आपका माइनस फोल जरा बनाव बोलो क्या यहां पे जब इस पॉइंट पे फंचन एक दूसरे से जुड़ा था फंचन एवलेबल था तभी तो लेप साइड का और रा अगर फंचन वहां पे नहीं होता तो आप फंचन का टैंजेंट जिस्टी नहीं करता होता ही नहीं फंचन जब है ही नहीं तो टैंजेंट कहां खीचोगे यहां पे फंचन ही नहीं टैंजेंट कैसे खीच सकते होया कोई है आपके पास मोगा कोई जादू थोड़ी जादू कर सकते होगा किया कुछ लाही है तब ही थीर जोड़ा और पाः्ग कि तुम ने पकड़ लिया इसा थोड़ी होता है पाः नहीं कर रա यह जिció लिए उनिक तेंजेंट का concept कांजर्म नहीं किया और इसलिए function आपका non-differensival हुआ लेकिन continuous हो गया तो सोचो ये वाला point कितना काम का point है most important point मैं इसको मानता हूँ most most important point कि भाई ये वाले point में आपने आपका जैसे ही आपको differenceability non-differensibility दिया जाएगा तो आपका एक परम कर्टब्ब्य equal हुआ LHL,RHL और रूस्व निकालने के बजाए आपने direct का कि वो हो सर ने तो एक तिरों पढ़ाया था एक बात बता ही थी अगर यह दोनों इक्वल नहीं हैं, तो हम तो वहीं कह सकते हैं, यह तो आपका function continuous हो गया, और infinite होने पर क्या होगा, वह अभी भी मैं नहीं बता रहा हूँ, उसको मैं बीच में कहीं बता रहा हूँ, तो फड़ा इस पर कुछ सवाल कर लेंगे, तो, क्योंकि अगर अभी मैं नहीं बता रहा हूँ, उसको वर्टिकल टेंजेंट बोलते हैं, infinite होने पर, उसको मैं अपर थोड़े दिल में आपको बताता हूँ, ठीक है? अब जरा सब इतने हमने concept पढ़ लिया, अब 10 concept पढ़ने के बाद, जो भी चीजे हैं, अब इस पर सवाल करते हैं, जरा मजा लेते हैं सवालों का, क्योंकि मजा तो तब ही आता है जब हम सवाल करते हैं, क्योंकि यह सो सब theory पढ़ते हैं, theory तो खतम हो गया, defensibility का, एक, दो, और concept है वसके वाद से फेरी खत्व हम गया लेकिन मज़ा तो तब आएगा जब सवाल हम इसको कर पाए असली हमारा कहां से निकल के आता है चीज़े हमें मज़ा कब आता है जो हम सवाल फटा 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 फट सवाल बना लेते हैं कि तरफ बात करते हैं जैसे क्विस्टन आपके आपके लिए लिखा गया है कि मांग लोग की दुनिया वाले सवाल दिये बड़े ही जाली होते हैं को इतना विटा इतना पढ़ लिए ज़राई सवाल का जवाब देतो 2x plus 1 x greater than or equal to 1 and 4x square minus 1 x less than 1 तो फिर कहेंगे कि check differentiability at differentiability of fx कहां पे at x equal to कहां पे 1 पे क्योंकि इसका turning point क्या है बोलो बेटा turning point क्या है बच्चो x equal to 1 अच्चोर turning point है उसी पे तो पुछेगा उसी पे तो उसको दिक्कत है बागी पे कहां दिक्कत है बागी पे तो उसकी एक अंदा भी देख लेगा कि हां ये function smooth है differenceiable है तो अगर ये पूछा है तो हमारा धरम बनता है हम क्या पहले वही परम कर्टब यह किस चीज का है परम कर्टब यह क्या है परम कर्टब यह हम क्या करेंगे कि lhd निकालेंगे lhd निकालने का सबसे पहले मैं फारमूला लिख दे रहा हूँ क्या है फारमूला limit h tending to 0 f of a minus h minus f of a upon h minus h एक बात और है फिलहाल में तो मैं इस सवाल के लिए और कुछ स्टार्टिंग के यह पहला और दूसरा lecture तक पहला दिन मतला आज का और कल के यह अग और ऐसे मतलब आख देखा आख बंद किया एक मिनट सोचा मतलब 10 нд शेकेंड सोचा फिर आनसर दिया नहीं है कैसे बस इसको एक बार देखा आख बंद किया 10 शेकेंड सोचा और आनसर ूजरा इसे आप एसको बतावे चाई होगे जादू होは नमें लेकिन अभी के लिए अभी के लिए तो हम इसको पुरा मेथट से इसका कॉंसेप्ट अप्लाई करने का कोसिस करेंगे तो क्या हो जाएगा यहां पर नीचे में लिखता हूँ लेमिट एच टेंडिंग तो जीरो कहां पर चेक करना है बच्चो X equal to 1 पे तो A equal to क्या हो जाएगा इसाओल के लिए A equal to 1 हो जाएगा तो यह हो जाएगा F of 1 minus H minus F of 1 upon minus H जैना बताओ 1 minus H का मतलब वहता है 1 से कम क्या? 1 से कम और 1 से कम का मतलब X से कम, X से कम किदर साइड में? यह X से कम यहां पर अवलेबल है तो 1 minus H X के जगा पर यहां पर पूठ हो जाएगा नीचे में तो क्या लिखा आपने? Limit H tending to 0 4 into X के जगा पर 1 minus H का whole is square minus 1 फिर आपने डाला क्या? कि इसके जगा पर X equal to 1 X equal to 1 कहां पूठ होगा? मतलब X की वैलू 1 कहां पर है? उपर वाले function में यहां नीचे वाले में equal to कहां लगाए देखो तो यहां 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 तो यहां के लिए लिए लगाए लगाए ना यहां पर X greater than R equal to तो यहां पर put होगा मतलब minus 2 into 1 plus 1 नीचे divided by minus H आगे solve कर रहा हूँ मैं limit H tending to 0 जड़ा देखो तो यह क्या हो जाएगा 4 into पुरा मैंने एक बाद इसको open किया whole square minus 1 minus 2 और 1 3 upon minus H क्या हो जाएगा बच्चों जड़ा देखो तो एक line और solve किया यहां तो यह 4 plus 4H square minus 8H minus 4 upon minus H यह से कट किया उपर से H common हुआ limit is tending to 0 उपर से H common हुआ और यह बच गया 4H minus 8 upon minus H यह से कट गया अब limit पुट किया तो 4 into 0 minus 8 upon minus 1 answer हो गया इसका 8 LHD कितना आगया बच्चों 8 अब क्या निकालेंगे अगला हमारा क्या परमकरत प्या है RHD निकालना और RHD अगर निकालते हैं क्या निकालना गया RHD RHD का पहले बच्चों फार्मुला लिक लेते हैं फटा फट F of A plus H minus F of A upon H A equal to कितना कहां पे निकालना है 1 पे तो limit H tending to 0 F of 1 plus H minus F of 1 upon नीचे में plus H मोलो 1 plus H का मतलब X से ज्यादा और X से ज्यादा का मतलब X से ज्यादा का मतलब काउन सा फंक्चन लगेगा X से ज्यादा का मतलब यह देखो 1 X greater than 1 उपर वाला फंक्चन है क्या मतलब फंक्चन काउन सा लेंगे उपर वाला उपर वाला फंक्चन क्या है 2 X plus 1 मतलब x के जगा पे क्या put हो जाएगा 1 plus h आप put करते हैं यह हो जाएगा limit h tending to 0 1 plus h 2 into x के जगा पे 1 plus h plus 1 minus 1 तो यही put होने वाला है नीचे में हो जाएगा plus h थोड़ा आप solve करते है h tending to 0 यह 2 plus 2 h हो जाएगा plus h minus 3 हो जाएगा अपन नीचे में plus h हो जाएगा बोलो यह इससे कट गया क्या कटने के बाद क्या आया कटने के बाद limit h tending to 0 क्या आया 2 h by h अब यह कट गया अब answer आया इसका 2 तो यह बराबर rhd मतलब lhd की value हमारे पास आई है 8 rhd की value हमारे पास आई है 2 क्या दोनों बराबर है क्या lhd are not equal to rhd इसलिए function नंदू हो गया मतलब non-differentiable बट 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 रुजन तस्वा पॉइंट याद करो अगर सवाल यह भी पूछता है कि अब सवाल option में क्या मिलेगा आपने तो नंदू चेक कर लिया option में को और होगा कि function is continuous at this point function is continuous at x equal to 1 या function is discontinuous at x equal to 1 मतलब continuity भी चेक करना पड़ेगा इसके क्या मतलब कि मैं lhl lhd लिखा लूँगा कभी नहीं अपना दस्वा point याद करूँगा आपने दस्वे भग्वान को याद करेंगे क्या क्या है यहां पे जाना देखो इतने में क्या याद करेंगे अपना लोग कि भई lhl equal to आया है 8 एक finite number भाई रह LHD रहचीड आया है 2 एक finite number अप दोनो finite है तो इसका मतलब भी क्या हो गया function continuous हो गया मतलब function non-differentiable है बट function क्या हो गया? Continuous इसका मैंने पुरा डीटेल में बता चुका हूँ अगर इसका मुझे graph देखना होगा suppose किये अगर माल लो कि हम चाहें कि graph से देखना कि हांसर आपको graph से दिखा दो कि function कैसे continuous है मैं पड़ा बहुत जल्दी से graph दिखा देता हूँ ज़रा से मैं एक सेकंड का वेट कर रहा हूँ ता कि आप इसका फटा फट लिख ले फिर मैं graph बनाऊ ज़रा आप लिख लो मैं वेट कर ले रहा हूँ तो आप आएंगे हम लोग graph बनाएंगे इसका graph खीचेंगे कि सर कैसे function आपने कहा कि continuous है लेकिन differentiable नहीं है ज़रा खीचते हैं देखो यह है यह है x-axis यह y-axis और यह है कोई आपका x equal to 1 x equal to 1 वाली line कुछ ऐसे है x equal to 1 वाली line ऐसे है x equal to 1 पे यह वाली value कितना दे रहा है 3 यहां कि कोई value है 3 और x equal to 1 पे यह value कितना दे रहा है यह भी 3 है नहीं x equal to 1 पे लेकिन value तो दे रहा है 3 अच्छा अज़रा बताओ यह एक straight line है यह वाली line उपर लाइन कौन सी है उपर लाइन है y equal to 2x plus 1 और तरीका बता चुका हो minus 2x plus y equal to 1 मतलब यह आपका minus और यह plus यह minus यह plus यह minus और यह plus क्या होता है second quadrant में कुछ आपका यह line जाएगा कहां से जाएगा तो x equal to 0 रखेंगे तो y equal to 1 से जाएगा यहां कहीं 1 होगा और ऐसे ही अगर y equal to 0 रखो तो x equal to half होगा कहीं यहां half होगा minus half होगा ऐसे कुछ जाएगा यह लेकिन क्या ये आगे जाना है तो आगे ऐसे जा रहा होगा देखो ये लाइन से मैं x greater than चुकि यो वाला उपर वाला x greater than r equal to 1 के लिए है तो मैं greater than r equal to 1 के लिए सिर्फ इदर का बनाऊंगा पीछे वाला तो सिर्फ अपने को एक idea लेने के लिखी चाह गया है अब ये वाला जो graph है ये है आपका 4x square minus 1 y equal to 4x square minus 1 कैसे काउन सावला है y equal to जड़ा देखते रहो y equal to 4x minus 1 तो y equal to 4x minus 1 में 4x square minus 1 तो क्या ये वाला similar graph होगा y equal to 4x square का फिर ये minus 1 का मतलब इसका graph एक unit नीचे खिशख जाएगा और जड़ा देखो इसका मतलब कि क्या ये minus 1 से ऐसे जाएगा क्या ये क्या इसका graph नीचे कुछ ऐसे ही जाएगा क्या ये कि y equal to 4x square कुछ ऐसे बनता ऐसे लेकिन आपको minus 1 है तो कुछ ऐसे जाएगा ये ऐसे और चुकि 3 पे तो इसको जाके मिलना ही है क्योंकि x equal to 1 पे इसकी value 3 हो रही है और चुकि इसकी value तो 3 से just पीछे है 3 से just पीछे पे 1 पे तो है नहीं तो just पीछे तक रहेगा और 3 और 3 तक ये रहेगा जाएगा यहाँ पे आते ही देखो ये function हर भी जगा है इधर से इधर में ऐसा है मतलब function तो है लेकिन देखो यहाँ पे corner आ गया और corner होने की वज़े से ये आपका function non-differentiable था लेकिन continuous तो ये function के लिए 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 देखो जाके मिल रहा है ये x less than 1 के लिए था तो function यहाँ से जाके मिला यहाँ पे और 3 से आगे इधर है तो function तो आपका क्या है continuous है क्योंकि function इबरी जगा है लेकिन ये function non-differentiable है क्योंकि corner आ गया तो यही वाली बात है मैं यही आपको बला था कि 10 वेक एक्जामपल के समय में कि मैं आपको वो चीज दिखाऊगा एक्जामपल के टाइम पे कैसे function आपका वहाँ पे exist कर रहा था तो corner आ गया इसलिए function non-differentiable लेकिन function लगातार है इसलिए function continuous तो बस बच्चो आज के लिए इतना ही ठीक है बाकी चीजे हम कल के लेक्चर में पढ़ेंगे और एक्जामपल करेंगे और थोड़ा से अपना इसको मजबूत करेंगे IIT के सवाल करेंगे previous years के और सब इसके बाद कल करते हैं इसको Thank you